एक जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है और राजस्थान में इस समय सरकार कह रही है कि उनकी योजनाओं में सबसे प्रमुख योजना है चिरंजीवी, जो उनकी सरकार को रिपीट कर सकती है। वहीं भारत सरकार की दूसरी योजना है आयुष्मान कार्ड, जिस पे केंद्रीय नेतृत्व भाजपा का ये चाहता है कि उसका प्रचार किया जाए, प्रसार किया जाए और बताया जाए कैसे वो इससे अलग है। इस मौके पर हमारे साथ मौजूद हैं Jaipur के वरिष्ठ चिकित्सक Dr. Pankaj सिंह। इनसे समझते हैं कि आखिर वाकई में जो बातें कही जा रही हैं क्या वो धरातल पर उतर रही हैं या बस हवा हवाई बातें हैं। आपका ABPLIVE बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने इतना समय निकाला यहाँ पे, आप इंटरव्यू लेने आए, लाइव करने आए। जहाँ तक आपके सवाल की बात है कि जो कौन सी योजनाएँ हैं, कौन सी योजनाएँ हैं और चिरंजीवी योजना को अगर हम जो है आपकी आयुष्मान भारत से कंपेयर करते हैं तो एक दो चीज़ें मैं एज ए चिकित्सक मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जहाँ तक चिरंजीवी योजना की बात है और आयुष्मान भारत की बात है तो एक तरह से इसको मान सकते हैं कि एक बेटे और बाप का संबंध इसमें मान सकते हैं। मूल भावना तो दोनों की इसी तरह से है कि किसी तरह से भी गरीब मरीज का, गरीब व्यक्ति का हित इसमें हो। लेकिन जहाँ तक बात है चिरंजीवी योजना की तो बहुत सारी खामियाँ उसमें छूट गई हैं जाने अनजाने में। कई बार कई ऐसे योजनाएँ इसके जैसे मैं बताना चाहता हूँ, कई ऐसी बीमारियाँ हैं जिसमें पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस लाख तक के ट्रीटमेंट फ्री कर दिए, लेकिन वो बीमारियाँ काफ़ी कम होती हैं और कुछ सामान्य बीमारियाँ जो होती हैं जो ज़्यादा हैं तादाद में, उनके ट्रीटमेंट अभी नहीं आ पाए हैं। तो ये एक बड़ी खामी मुझे दिखी चिरंजीवी योजना की। जबकि भामाशाह योजना जो है, जो जो आयुष्मान भारत योजना है, आयुष्मान भारत योजना के अंदर मैंने देखा है कि एक वृहत रूप में एक जो है जो है एक बड़ी एक प्लानिंग और थिंकिंग की तरह उसको इम्प्लीमेंट किया गया है और उसमें जो योजनाएँ रखी गई हैं वो भी काफ़ी जो है उसके अंदर एक एक प्लानिंग मुझे दिखाई दी।
ये एक बात लगातार होती है कि जब चुनाव आने को होता है, चूँकि आपसे बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप चिकित्सक हैं और यहाँ पर राजस्थान में जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो स्वास्थ्य की बात हो रही है, सारी सरकारें कर रही हैं, चाहे दिल्ली की सरकार आती हो, केजरीवाल आते हों या प्रधानमंत्री हों, तमाम सभी लोगों का कहना है कि स्वास्थ्य को लेकर के एक बड़ा बड़ी चुनौती है यहाँ पर, सभी सरकारें कर रही हैं इस पर। आप चिकित्सक हैं और आप बहुत ही जान पहचान, आपका जो नाम है वो इस चिकित्सा की दुनिया में एक बड़ा नाम है, आपने विदेशों में बहुत सेवाएं दी हैं। आपको क्या लगता है कि जो फॉरेन में हो रहा है उसमें और जो भारत में हो रहा है, जो Jaipur में हो रहा है, जो जयपुर ग्रामीण में हो रहा है, उन सब में क्या एक डिफरेंस पाते हैं आप?
अभी दुर्भाग्यवश एक चीज़ मेरे को लगती है जो कि मैंने बाहर से जब मैं रहा, काफ़ी समय मैंने व्यतीत किया और मैंने सेवाएं भी, चिकित्सा सेवाएं बाहर दी, तो जो चीज़ मुझे सबसे बड़ा अंतर महसूस होता है कि हिंदुस्तान में एक जो है डॉक्टर और जो पेशेंट का रेशियो है वो काफ़ी बड़ा है, मतलब कि डॉक्टर्स काफ़ी कम हैं और पेशेंट्स काफ़ी ज़्यादा।
पहली चीज़ तो ये नज़र आती है। दूसरी चीज़ जो और भी बड़ा दुर्भाग्य मुझे लगता है कि जिस पे शायद एनालिसिस होनी अभी ज़रूरी है कि जहाँ तो एक और भारत की सत्तर प्रतिशत आबादी गाँव में रहती है, हमारे लगभग नब्बे प्रतिशत जो पढ़े लिखे जो अच्छे डॉक्टर्स हैं, क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं, वो शहरों में आ गए हैं। कोई डॉक्टर एमबीबीएस कर लेता है या पीजी कर लेता है या सुपर स्पेशलाइजेशन कर लेता है तो वो फिर गाँव में जाने की नहीं सोचता। कई कारण उसके हो सकते हैं, लेकिन दुर्भाग्यवश गाँव के जो लोग हैं वो उससे सफ़र करते हैं। तो आज जो डॉक्टर पेशेंट रेशियो हम देखते भी हैं वो डॉक्टर पेशेंट रेशियो एक एवरेज है, अनुपात है, औसत औसत अनुपात। लेकिन अगर उसको हम गाँव पे देखेंगे तो मैं समझता हूँ वो रेशियो और ज़्यादा गहरा हो जाएगा, उसमें और ज़्यादा गैप आ जाएगा।
रेशियो आपको एक बड़ा कारण लगता है। जैसे लोग कहते हैं कि अगर लिखा हो बोर्ड में कि अमेरिका रिटर्न, यूके रिटर्न, तो एक माना जाता है कि ये ज़्यादा बेहतर होंगे अपने जो देश में जो डॉक्टर कर रहे हैं। ऐसा भी कुछ एक आपको मानसिक तौर पे लगता है लोगों को, पेशेंट में ऐसा भी कुछ चलता है क्या माहौल?
जो आम जनता के पेशेंट हैं उनको ज़रूर लगता होगा कि जो बाहर से डॉक्टर पढ़ के आया है शायद वो ज़्यादा काबिल है, और कई बार वो लोग थोड़े से ज़्यादा सीख भी जाते हैं, एक तरह से उनको ज़्यादा ज़्यादा पकड़ हो जाती है, क्योंकि जो यूके और अमेरिका का जो एक चिकित्सा का सिस्टम है, ट्रेनिंग सिस्टम है, वो काफ़ी अच्छा माना जाता है, पूरे विश्व में उसकी पहचान है। तो ये बात तो मैं मानता हूँ कि जो जो बाहर से पढ़ के आया है, सीख के आया है, वो काफ़ी थोड़ा सा कई बार अच्छा हो जाता है अपने क्षेत्र में। दूसरी एक चीज़ जो मुझे लगती है कि जहाँ तक बात है कि चिकित्सा के, जो चिकित्सक के एक पेशे की या चिकित्सा के एक प्रोफेशन की है, उसमें मैं समझता हूँ तीन चीज़ों की जो है रिक्वायरमेंट होती है एक अच्छे चिकित्सक को चिकित्सा करने के लिए। पहली चीज़ तो जो रिक्वायरमेंट होती है वो है सबसे महत्वपूर्ण उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, कितना क्वालिफाइड है, कितनी उसकी जो है एक एबिलिटी है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। स्किल्स कितनी है उसके अंदर। सेकंड जो चीज़ होती है कि उसके पास सामर्थ्य क्या है। बहुत स्किलफुल डॉक्टर जो है अगर आप किसी ऐसी जगह बैठा देते हैं जहाँ उसके पास ओटी नहीं है या सा, सा, साधन नहीं है तो वो बेकार हो जाता है। और तीसरी चीज़ जो सबसे महत्वपूर्ण है वो उसका भाव। भाव जो एक ऐसी चीज़ होती है जो एक अच्छे डॉक्टर को बेहतर डॉक्टर और बेहतर डॉक्टर को अति बेहतर डॉक्टर में तब्दील कर देता है। तो मेरा मानना है कि किसी भी डॉक्टर के पास भले ही उसके पास सामर्थ्य कम भी क्यों ना हो, साधन कम भी क्यों ना हो, उसकी काबिलियत जो कि उसको अपनी मेहनत से मिलती है वो कम नहीं होनी चाहिए, और उसका भाव तो कभी भी कम नहीं होना चाहिए क्योंकि वो तो उसके अपने हाथ में है। तो ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण मैं मानता हूँ।
अब अब आपसे एक सवाल करते हैं कि अब हमने पढ़ा कि आपके बारे में कि आपने 500 फ्री में जो है कैंप लगाया मेडिकल का, और जो आपका कार्य क्षेत्र है वो आपने जयपुर ग्रामीण के तमाम गाँवों में लगाया। जो आपने 500 फ्री लगाया उसमें क्या देखा आपने, क्या मिला कि अगर इसको हम 100 किया होगा आपने, फिर उसके बाद 200 किया होगा, 300 किया होगा, क्या चीज़ें लगी कि जिसकी वजह से आपको ये कैंप बढ़ाते चले जाना पड़ा?
मैं शुरू से ही जो है हिंदुस्तान में मैं पैदा हुआ, यहाँ की मिट्टी में मैं पला बढ़ा, तो जिसकी चुनौतियाँ जो है हिंदुस्तान की, इसकी जो जो उसकी ताकत है वो मुझे ताकत का मुझे एहसास है अच्छे से। जो हमारी एक एक संरचना है, इसको चाहे हम सांस्कृतिक संरचना माने, चाहे भौगोलिक संरचना माने, ये दुनिया में सबसे अनूठी अपने आप में एक जो है एक अपना अनूठा देश अपने को बनाता है। भारत को मैं देश नहीं मानता, इसको मैं अपने आप में एक महाद्वीप मानता हूँ। तो उसके चलते जो है बहुत सारी जो है सांस्कृतिक विविधताएँ और भौगोलिक विविधताएँ हमें मिलती हैं। अब जब मैं यहाँ पे वापस आया, हिंदुस्तान वापस आया मैं 2016-17 में, तो मुझे पता लगा कि जो है जो गरीब व्यक्ति है, ख़ासतौर पे वंचित समाज का व्यक्ति है, आज भी उसके पास चिकित्सा सुविधाएँ उतने अच्छे से उपलब्ध नहीं हो पा रही। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं सबसे पहले अपने घर से शुरुआत करूँ। निम्स विश्वविद्यालय, निम्स हॉस्पिटल Jaipur ग्रामीण के बिल्कुल मध्य में स्थित है और उसके चलते मैंने जो है एक निर्णय लिया मेरे चेयरमैन डॉक्टर बलबीर सिंह तोमर के साथ में मिलके कि मैं इन आसपास के क्षेत्रवासियों को किसी भी तरह से अच्छी चिकित्सा सुविधा दूँगा। तो शुरुआत में जी बिल्कुल ठीक बात कि आपने कही कि कई सारी चुनौतियाँ आई और कई बार थोड़ा डिमोटिवेशन भी हुआ, लेकिन मैंने जो है एक कैंप से शुरुआत करी और उसको हमने एक सिस्टम में तब्दील किया और फिर धीरे धीरे करके हम लोग कैंप बढ़ाते गए। Jaipur ग्रामीण में 1442 गाँव हैं टोटल और अभी तक हम जो है अपने कैंपों के माध्यम से लगभग साढ़े पाँच सौ गाँव कवर कर चुके हैं। जो मुख्य चीज़ मुझे कैंपों में मिली वो ये मिली कि हिंदुस्तान में अभी जो है आम जनता के अंदर जो है जो स्वास्थ्य की जो अवधारणा है वो अवधारणा सिर्फ जो है ट्रीटमेंट तक ही है। उसमें अभी जो है जो प्रिवेंशन की अवधारणा अभी नहीं आई है, कोई प्राथमिक जो है तरीके से उसको रोकथाम की अवधारणा नहीं है। दूसरी चीज़ क्या है कि जो लोग हैं वो काफ़ी कामकाजी हैं, अपने जो है रोजी रोटी के लिए मजबूर रहते हैं। ऐसे व्यक्ति के पास उसकी चिकित्सा जो है हमेशा द्वितीय एक स्तर ले लेती है उसके परिवार में, उसके जो है जीवन में। तो ऐसे लोगों को अगर हम उनके डोर स्टेप पे जाके, उनके जो है घर पर जाके चिकित्सा सुविधा मुहैया कराने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे बहुत सारे लोग हमने देखे हैं कि जो शायद कभी अस्पताल ना आ पाते, कभी डॉक्टर को ना देख पाते, वो हमारे कैंपों में आए। हम लोगों ने पिछले तीन साल के अंदर लगभग साढ़े तीन लाख मरीज़ हमने Jaipur ग्रामीण में देखे। उन साढ़े तीन लाख मरीज़ों में से हमने चवालीस हज़ार, फोर्टी फोर थाउजेंड मरीज़ों को एडमिट किया निम्स हॉस्पिटल में और ग्यारह हज़ार सर्जरीज हमने उसमें परफॉर्म करी। लगभग सात या आठ ऐसे केसेस हैं सर्वाइकल कैंसर के कि जो अदरवाइज़ अनडायग्नोज रह जाते और वो महिलाएँ जो है शायद बच भी ना पाती, जो हमने डायग्नोज किए। सैकड़ों ऐसे बच्चे हैं जिनको हमने बचाया सिर्फ इस इसलिए क्योंकि हम उनके घर तक पहुंच गए। ऐसी बहुत सारी माएँ थी जिनके जो है खून में कमी थी, ब्लड जो है आयरन की कमी थी, या और भी बहुत सारी जो है उनको महिलाओं वाली बीमारियां थी। क्योंकि परिवार में जो है पुरुषों का दबाव रहता है कई बार, या काम का भी दबाव रहता है, तो वो कभी जो है शायद अस्पताल ना जा पाती। ऐसी महिलाओं को हमने एक नारी स्वास्थ्य उत्सव नाम की एक जो है हमने अवधारणा चलाई, उसके माध्यम से हमने इनको कनेक्ट किया और काफ़ी महिलाओं में खून की कमी और बहुत सारी कमजोरियों को अभी इसमें सुधार हुआ। बुजुर्गों को हमने देखा कि उनका स्वास्थ्य भी कई बार जो है एक तरह से उपेक्षित रह जाता है।
कामकाज की वजह से बच्चे उतना ध्यान नहीं दे पाते। हमने बुजुर्गों के लिए भी कई योजनाएँ चलाई जिसमें कि उनको हमने उनकी हड्डियाँ मजबूत करने से लेके और भी बहुत सारी चीज़ें इस तरह की हमने उनको दी। तो मुझे लगा कि स्वास्थ्य में एक नई क्रांति का शायद इससे एक की शुरुआत होगी। जो है रोकथाम की अवधारणा हिंदुस्तानी व्यक्ति में लानी बहुत महत्वपूर्ण है और मैं समझता हूँ कि अभी जहाँ हम हमें जाना है वहाँ पे हमने पहला ही कदम लिया है, लेकिन मुझे जो है अपनी टीम और अपने चेयरमैन का पूरा मुझे सपोर्ट, पूरा मुझे इसमें एक सानिध्य उपलब्ध है, तो मैं अपने को सौभाग्यशाली समझता हूँ और हम वहाँ ज़रूर पहुँचेंगे जहाँ हमें जाना है।
पंकज जी, एक डॉक्टर का नाम आते ही लोगों के मन में आता है उसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा होगी, डॉक्टर साहब का जो बिल होगा वो बहुत ज़्यादा होगा, अस्पताल का नाम आते ही ये मन में आता है। आपने जिन सारे क्षेत्रों की बात की, झोटवाड़ा, जो भी दो, जो भी जो क्षेत्र हैं जयपुर ग्रामीण की जो सीट जो है, आमेर है, उसमें जो भी तमाम सीटें हैं, उसमें जो लोग रहते हैं उनकी एक धारणा होती है कि फ़ीस ज़्यादा लग जाएगी, डॉक्टर साहब बहुत बड़ा बिल बना देंगे। आप जब गए उनके बीच में जनसेवा के तौर पे आपने काम शुरू किया और अब आप डॉक्टर के पेशे को लेकर के अब जनसेवा भी कर रहे हैं, तो आपको जो क्या लगा कि लोगों के मन में क्या ये चीज़ें चल रही थी या आपके जाने के बाद उनको नहीं, आपको ये लगा नहीं नहीं ये चीज़ें नहीं चल रही थी, हमें कुछ और समझ में आ रहा था, क्या दिखा आपको वहाँ पर?
आज की डेट में जो एक गरीब आदमी का जो दर्द है उसको समझना बड़ा मुश्किल है। जो लोग बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं, एसी कमरों में रहते हैं, मैं बड़ा स्पष्टवादी आदमी हूँ, उसको जो है ये समझ पाना कि एक गरीब व्यक्ति जिसको शायद दो वक्त की रोटी भी मुहैया होना मुश्किल है, जिस उसको क्या क्या बीतती है उसके ऊपर। तो आज बात आपकी बिल्कुल सही है और ये एकदम सही सच, सच्चाई है, नंगी सच्चाई है हिंदुस्तान की जनता की कि उनके पास जो है ट्रीटमेंट कराने के पैसे नहीं होते हैं कई बार। तो आज ये डर स्वाभाविक है, जिस व्यक्ति के पास आज अपने छोटे बच्चे को दूध पिलाने के पैसे नहीं है, वो कहाँ से अपनी माँ का इलाज कराएगा और कहाँ से अपना इलाज कराएगा। तो आज एज ए डॉक्टर जो है, एज ए चिकित्सक, मुझे लगता है कि एक मानवीयता हमें धारण करनी होगी और आगे बढ़ना होगा और समाज के उस वंचित वर्ग का इलाज करने के लिए जो जो है अदरवाइज़ इलाज ना करा पाए। तो आपकी बात बिल्कुल सही है, पैसे की कमी होती है और बहुत कमी होती है पैसे की लोगों में। उसके चलते मैंने जो है सबसे पहला काम जो किया निम्स यूनिवर्सिटी के अंदर मैंने मैंने पूर्ण रूप से निःशुल्क चिकित्सा सेवा देने का एक जो है आह्वान किया। जी, देखा जाता है कि कई सारी सुविधाएं जो है भामाशाह कार्ड या जैसे कि चिरंजीवी कार्ड या फिर आयुष्मान कार्ड के माध्यम से फ्री में मिलती हैं, लेकिन एक मेंटल ब्लॉक लोगों के बीच में रहता है, दिमाग में रहता है कि यार कई बार ऐसा है कि कार्ड के पैसे ख़त्म ना हो जाएं, या कई लोग ऐसे भी हैं जो बेचारे कार्ड ही नहीं बना पाते अपने, क्योंकि उनके पास शिक्षा का अभाव है, जानकारी का अभाव है। ऐसे लोगों को हमने कहा कि आप आएँ, जब निम्स में आएंगे तो हम उनको पूर्ण रूप से निःशुल्क सेवाएं देंगे। दूसरी चीज़ मैंने देखी कि जब इमरजेंसी में मरीज़ आता है तो उसमें किसी भी अस्पताल में आप जाते हैं तो जो एक उनकी शुरुआत में तीन चार चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ ये होती है कि उससे पूछा जाता है कि आप पैसे कैसे दोगे, वो कार्ड के माध्यम से देगा, कैश देगा या किसी और तरीके से देगा, तो उसकी एक फाइनेंशियल काउंसलिंग होती है। दूसरा क्या होता है, उससे ये उसको एडमिशन करना है कि नहीं करना, इस बात पे उसकी चर्चा होती है।
और तीसरी चीज़ ये होती है कि उसको जो है ट्रीटमेंट क्या देना है। तो मैंने ये चीज़ देखी तो मैंने सबसे पहला काम ये किया कि अपने अस्पताल के अंदर हमने पूर्ण रूप से निःशुल्क सेवा दे दी चौबीस घंटे के लिए इमरजेंसी में। तो उससे क्या है कि पैसे की अवधारणा ख़त्म हुई, तो डॉक्टर्स और नर्सेज का जो एक जो फोकस था वो ट्रीटमेंट की तरफ गया। दूसरी चीज़ हमने क्या करी कि जो भी पेशेंट्स हमारे पास निम्स में आते हैं उनको हम बाय डिफ़ॉल्ट एडमिट कर लेते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट एडमिट के में से क्या होता है, एडमिशन से क्या होता है कि वो पेशेंट जो है एडमिट हो जाता है। एडमिशन के बाद हम देखते हैं कि क्या उसको हमें उपचार देना है। तो डॉक्टर्स के लिए अनिवार्य कर दिया कि वो किसी भी मरीज का किसी भी वजह से वो आए, एडमिशन करके उस, करके उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। आप मेरा विश्वास करिए कि इन सिर्फ दो चीज़ों को करने से हमारी जो एक मॉर्टेलिटी थी वो घटनी स्टार्ट हुई, यानी कि मृत्यु दर घटनी स्टार्ट हुई। और तीसरा मैंने फिर एक चीज़ और देखी कि कई बार क्या होता है कि जाने अनजाने में डॉक्टर्स हैं, नर्सेस हैं या पैरामेडिकल के जो लोग हैं वो कई बार थोड़ी छोटी मोटी उनसे भूल चूक भी हो जाती है या चीज़ें छूट जाती हैं। तो हमने एक मॉर्टेलिटी मीटिंग भी स्टार्ट करी। उस मीटिंग में हम क्या करते हैं कि सभी जितने पेशेंट्स हमारे जो हैं जिनकी डेथ हुई है या जिनके लिए कोई और चीज़ थी, तो उनको हम लोग एक एनालिसिस करते हैं। उस एनालिसिस के अंदर जिस व्यक्ति से कोई गलती अगर हुई है या कोई चीज़ उसमें ऐसी जो सुधारी जा सकती है उसको हम दिखाते हैं। तो इन तीन चीज़ों के चलते जो है निम्स के अंदर जो मृत्यु दर थी वो काफ़ी घटी, लोगों में विश्वास बढ़ा और मुझे लगता है कि आज निम्स जो है आम जन का विश्वास जीतने में सफल रहा।
एक बात और आपसे मैं जानना चाहूँगा, क्योंकि आप कह रहे थे कि जो बेसिक जो परेशानियाँ समझ में आई आपको कि दवाइयाँ ट्रीटमेंट तक ही लोग समझते हैं, स्वास्थ्य वहीं तक है, जागरूकता पर भी आप काम कर रहे हैं। एसटीपी जो एक प्लांट होता है जो पानी को साफ़ करता है, जो एक उसकी भी बहुत सारी बीमारियाँ वहाँ पर बताया जाता है कि गंदा पानी पीने से बहुत सारे क्षेत्रों में अभी हमने पढ़ा कि वहाँ पर गंदा दूषित पानी आ रहा है, तो उसको लेकर के एक अपना अभियान चल रहा है। अब आप जनता के सेवा के रूप में वहाँ पर काम कर रहे हैं। जयपुर ग्रामीण के जो तमाम जो आप जहाँ पर कैंप कर रहे हैं, वो झोटवाड़ा हो, आमेर हो, जो भी बानसूर हो, जहाँ जहाँ आप जा रहे हैं, कोटपुतली हो, उन इलाकों में क्या देख पा रहे हैं? वाकई में क्या पानी की कोई बड़ी परेशानी है जिसकी वजह से बीमारियाँ फैल रही हैं, या लगता नहीं कि उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है?
समाज सेवा का मुझे जुनून रहा है शुरू से ही और ये जुनून मुझे खुशी है कि दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। अगर आज मुझे जीवन में किसी भी चीज़ से रोमांच मिलता है तो वो समाज सेवा से मिलता है। और उसके चलते जब भी मैं बाहर जाता हूँ समाज में तो कई सारी ये चीज़ें ऐसी दिखती हैं जिसको शायद मुझे लगता है कि सुधार की गुंजाइश उसमें हो सकती है। तो एक समाज का नागरिक, जागरूक नागरिक होने के नाते मैं देखता हूँ कि कई बार कूड़े कचरे की समस्या काफ़ी बढ़ गई, तो उसके चलते मुझे लगता है कि शायद उसको हम अगर आज उसको हम टैकल नहीं करेंगे तो आने वाले समय में जो है वो बहुत बड़ी बहुत बड़ा विकराल रूप ले लेगी। तो मैंने जो है इस चीज़ को दिमाग में रखते हुए अपने आसपास के गांव में एक एसटीपी होता है जिसे हम सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट कहते हैं, उसको लगाने की कोशिश की। तो मेरा जो है मेरा उद्देश्य है कि मैं आने वाले समय में जयपुर ग्रामीण के अंदर सौ ऐसे ट्रीटमेंट प्लांट लगाऊं जिससे कि जो कूड़ा कचरा कूड़ा कचरा है वो वहीं एट सोर्स उसका निस्तारण हो जाए और न केवल वो उसका ट्रीटमेंट होकर साफ पानी उससे निकले, बल्कि उससे जो भी गंदगी है उसको किसी न किसी के रूप में उपयोगी पदार्थों में कन्वर्ट कर दिया जाए। इससे न केवल जो है कूड़ा कचरा ख़त्म होगा, अच्छा पानी आएगा, साफ साफ सफाई पानी आएगा, पर्यावरण भी प्रदूषित नहीं होगा और तीसरी चीज़ गांव के लोगों को रोज़गार मिलेगा और कुछ ना कुछ उससे उत्पादकता भी बढ़ेगी। इसके अलावा पर्यावरण की समस्या बहुत विकराल है, सभी जगह हिंदुस्तान क्या पूरी दुनिया में बढ़ती जा रही है। उसके चलते जो है हमने पर्यावरण को साफ़ करने के लिए कई सारे प्रयत्न हम लोग करते हैं, जिसमें कि प्लांटेशन या ट्री जो है लगाना एक बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। हम मेरे पास लगभग साढ़े आठ सौ वॉलंटियर्स हैं एनएसएस के, जो कि हमारे यूनिवर्सिटी में बच्चे हैं। उनको लेके हम समाज में जाते हैं और जहाँ भी जगह मिलती है हम लोग प्लांटेशन करते हैं परमिशंस लेने के बाद में। तीसरी चीज़ जैसे कि जयपुर ग्रामीण की एक बहुत बड़ी समस्या है कि जो जल का स्तर गिरता जा रहा है। मैंने जो है इस चीज़ को रिकॉग्नाइज़ किया, एक्नॉलेज किया। जब मुझे पता चला कि कुछ गांव आज ऐसे बन गए हैं कि जिस गांव में पानी की कमी से जो भी युवा हैं उनका तो पलायन हो गया और जो बुजुर्ग हैं या महिलाएं हैं या बच्चे वही लोग वहाँ रह गए। तो इस तरह से देखा जाए तो हमारे भारत की संस्कृति आज नहीं तो कल नष्ट हो जाएगी, क्योंकि जो गांव है हमारे सत्तर प्रतिशत आबादी तो वहीं रहती है और अगर वो आबादी पल, पलायन करेगी तो मुझे नहीं लगता कि भारत की सांस्कृतिक धरोहर कभी बचेगी। इसके लिए हमें समय रहते जो है कुछ ना कुछ ठोस कदम उठाने पड़ेंगे। इसके चलते हमने एक योजना हमने स्टार्ट करी जिसका नाम हमने हमने रखा जल है तो कल है। और इसके चलते हम लोग जो है प्रत्येक बुधवार को एक छोटी संगोष्ठी करते हैं जिसमें गांव वाले लोगों को बुलाते हैं, किसानों को बुलाते हैं, सरपंचों को बुलाते हैं। एक जागरूकता जो है जो है करने की कोशिश करते हैं, लोगों के बीच में जागरूक करने की कोशिश करते हैं उनको। और साथ साथ क्या करते हैं कि हम लोग किस तरीके से जल के स्तर बढ़ाए जा सकते हैं। जल का संरक्षण उसमें एक महत्वपूर्ण चीज़ है। वर्षा के जल का संरक्षण करना या जो है पानी के जल का स्तर किसी और तरीके से बढ़ाना। एक कैनेडियन कंपनी है जो कि जिसके डायरेक्टर मेरे फ्रेंड हैं, तो मैंने उनसे बात की तो उन्होंने मुझे एश्योर किया कि जल का स्तर जयपुर ग्रामीण में बढ़ सकता है। लेकिन कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो संसाधनों के अभाव में शायद मैं अभी नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन मैं भविष्य में उम्मीद रखता हूँ कि मुझे संसाधन मिलेंगे और मैं जयपुर ग्रामीण के जल का स्तर बढ़ाने में मैं सफल हो पाऊँगा।
एक अब आपसे आखिरी सवाल है, चूँकि अब चुनाव का महीना है, मौसम पॉलिटिकल हो चुका है, आपका एक हमने दिखाया कि आप डॉक्टर हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, दूसरा समाज सेवा भी दिखाया। क्या समझा जाए जयपुर ग्रामीण में आपकी जिस तरह से गतिविधियाँ, जिस तरह से आपका कार्य क्षेत्र बढ़ता जा रहा है लगातार, आने वाले दिनों में पंकज सिंह को कहाँ देखा जाए?
मैं जब भी जनता के बीच में जाता हूँ, मरीजों के बीच में जाता हूँ, समाज में जाता हूँ, तो मुझे हर बार जो है ये दबाव मिलता है सब तरफ से और सभी तरफ से ये मुझे एक रुझान मिलता है कि मैं politics में आऊँ, जयपुर ग्रामीण से मैं लोकसभा के लिए मैं चुनाव लड़ूँ। काफ़ी लोग मुझसे मुझे प्रेरित करते हैं। उसमें जो बुजुर्ग हैं, ख़ासतौर पे बुजुर्गों का मुझे बड़ा आशीर्वाद मिलता है, अच्छा भी लगता है बुजुर्गों से मुझे बात करके इस बारे में। युवाओं युवा जोश भी मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं मुझे इस रूप में प्रेरित करने की कोशिश कर रहा है। साधु संत भी मुझे कई बार बोल चुके हैं। तो मुझे लगता है कि शायद कोई ऐसी चीज़ ज़रूर है जिसमें मैं अगर मैं politics में जाता हूँ तो मेरा जो मंच बड़ा हो सकता है। अगर मुझे बड़ा मंच मिलता है तो मुझे लगता है कि जो भी समाज सेवा के कार्य मैं आज मैंने शुरू किए हैं उनको मैं सुचारू रूप से कर पाऊँगा और साथ-साथ हो सकता है कि उन कार्यों को मैं और खूबसूरती से अंजाम दे पाऊँ।
दल, किस दल से दिल मिलता है आपका, मन किससे मिलता है?
मेरा जो एक विचार परिवार है हमारा, वो तो भारतीय जनता पार्टी का है।
लेकिन मैं मानता हूँ कि जैसे कि एक चिकित्सक का प्रोफेशन वो हमेशा पार्टी से ऊपर ही रहता है और इसी तरीके से समाज सेवी को भी जो है अपनी सेवा को पार्टी को देख के नहीं चूज़ करना चाहिए। तो मेरी सेवा, मेरी जो है एक चिकित्सक का प्रोफेशन निरंतर चलता रहेगा, लेकिन हाँ, विचार परिवार मेरा भारतीय जनता पार्टी का ही है।
तो ये थे हमारे साथ Dr. Pankaj सिंह जी, जियो इस समय लगातार राजस्थान के राजधानी जयपुर ग्रामीण के क्षेत्रों में काम कर रहे हैं। 500 इन्होंने फ्री कैंप लगाया, जहां पर इन्होंने वहां के ग्रामीण जो लोग हैं उनका इन्होंने इलाज किया, उनको सलाह और समझाइश भी की। तो इस तरीके से इनका एक अभियान चल रहा है जिसमें ये चाहते हैं कि फ्री में लोगों का इलाज कर पाएँ कैंपों के माध्यम से और ट्रीटमेंट प्लांट लगा करके, एसटीपी लगा करके वहाँ के पर्यावरण और जल स्तर को बदलने की पूरा प्रयास कर रहे हैं। ABPLIVE के लिए संतोष कुमार पांडे, Jaipur.